इधर इस्वराइल ने लिबनान में हेजबुला के लड़ाकों को खत्म करके अपने मिशन के तहट हवाई हमले तेज़ कर दिये पिछले 24 गंटे में इस्वराइली सीना ने लिबनान के दो अलग-अलग इलाकों में ताबर तोड हवाई हमले किये इस्राइली बेरूत के दहिया और बेका घाटी में हिस्पुल्ला के चिकालों को निशाना बनाया इस्राइली एस्ट्राइक में कम से कम 45 लोग मारे गए हैं और 76 लोगों के घायल होने की जानकारी आ रही है ऐसे ही का इलाका आप देखिए जहां पर इस्राइल ने अटाक किया एक गली दिखाई दे रही है चारो तरफ मल्टि फ्टोरी बिल्टिंग दिखाई दे रही है अब ये बिल्टिंग कम खंटहर ज़्यादा दिखाई देती हैं क्योंकि आग का धुए का असर इस पूरे इलाके में दिखाई दे रहा है ऐसा लग रहा है जैसे मानो रहाईश यहां पर खत्म हुचकी हो इसराइल लगातार हिजबुला के ठिकारों को टार्गेट कर रहा है इसराइल की ताबर तोड एरस्ट्राइक से लिबनान के कई इलाके कैसे खंटहर बन गए है उनके तस्वीरे भी इस वक्त में आपके सामें रख रही हूँ चारों तरफ मलबा ही मलबा बिखरा हुआ नस्वर आ रहा है कहीं आँख दिखाए दे रही है कहीं राख का धेर दिखाए दे रहा है इतना नुकसान हुआ है कि अब ये इलाका इंसान के रहने लाइक बचा नहीं है और फिर से इसे री डेबलब करने के लिए लोगों को यहाँ पर बसाने के लिए उतने अगर आप देखें संसाधनों के जरूरत होगी और क्या ये संसाधन उपलब्द हो पाएंगे मोहिया हो पाएंगे एक तरीके से किसी भी शेहर की एकॉनमी के तोड़ने का सबसे आसान तरीका है वहाँ के रहाइश को ही खत्म कर देना और वही इस वक्त इस्वराइल कर रहा है 27 स्टेंबर को इस्वराइली हमले में माने गए हिजबला चीफ हसन नसरला की डेड बॉड़ी मिल गई है जारही है यह देखे तक हुरी जहां पर ये से नसरला का शंव बरामत कर दिया है तक नसरला की मौत के बाद हस्वराइला ने हाशिम् सपिलत दिन को अपना नेता चुन लिया है खार शिम्डीन नसरला का चुचेरा भाई है हाशिम सफिलदीन नसरला के मौत का बतला लेने की बात कर रहा है उसने कहा है कि इसराइल का ये जश्ण अब ज़्यादा दिन नहीं चलेगा लेकिन कदम क्या उठाए जाएंगे ऐसे मौके पर तब जब इसराइल इन लोगों के खून का प्यासवा बना हुआ है नसरला की मौत से बुखलाया हुआ हिस्ब ला पलचवार कर रहा है हिस्ब ला ने इसराइल पर कई रॉकेट ताके उतरी इसराइल के हाफिया में हिस्ब ला ने जो हमला किया उसके तफ्विर अब मैं आपके सामय रखने जा रही है हिस्ब लड़ाय लड़ रहा है तीन एच उसके निशाने पर है वो हिस्ब ला है वो हूती है और वो हमास है और इन तीनों के खिलाफ इसराइल ने एर स्ट्राइक कर रखी है इसराइल की तरफ इराक से भी लेकिन पलचवार हो रहा है यह अचाक इराक की तरफ से किया गया जिसके तफ्विर आपके सामने है इस्राइल पर इराग के इस्लामिक रिजिस्टिंस के तरफ से अजाग किया गया है